हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हुरू भी आज हम बनाएंगे सबस्य डाना सर्वाद कराई चला दिया इसीके साथ हम सबस्य दाना को बनाएंगे तो हम ने सबस्य करते करते हमारा सबुदाना भी बन जाए और समय भी बच जाए यहां हमारा दूदु बनने लगा है यह हमने सबुदाना 100 ग्राम दिया है हमने एक घंटा के लिए फुलने के लिए रख दिया था तो आप ही चाहें तो ऐसे कर सकते हैं जाले और हम सबुदाना डाल दिये और इसको चला देंगे ताकि नीचे से चिपकेना और अपना बनते रहेगा और इधर हम अपना दूद का काम करते रहेंगे दूद हमारा 10 मिनद तक गरम हो गया था इंदे कि अच्छे से गरम हो गया है खुल गया बढ़िया से इसमें हमने अर्मन डाला आप चाहें तो डाले नहीं तो है हिर हमने रूआप जाड जूस डाला करेया हम चाहें तो कम श्कार सकते हैं हमने तीन चमच डाला है और पिर इसको मिक्स कर देंगे इससे कलर बहुत आ था आता है अगर आप मेठा खाते हैं तो ज्यादा डाल सकते हैं यह तो हमारे तरह भी आप कम ज्यादा कर सकते हैं इस तरह से पक जाएगा सबुदाना अगर आर पार दिखने लागा तो यानि सबुदाना जो है बढ़ियां से पक चुकी है हुई मैं चेक कर रही थी कि मेरा सबुदाना पका की नहीं फिर हम इसमें दालेंगी लाइजी खुसबु के लिए अच्छी खुसबु आएगी और फिर बुको चला देना है गण्मियों में पीजिए पेट दम थंदा लाएगा मजा देगा यहां हमने जो सबुदाना पकाया ह है उसको हम अच्छे से छान लेंगे और ही ठंडे पानी से धो लेंगे ताकि इसका ट्रेप्रेचर कम हो आपस में चिपके ना तो इसे धो लेना है है फिल है हम यहां पर कुरिश्टल in लिए रे लिये है पाइनेपल फ्लेवर का आप चाहे तो कोई भी फ्लेवर का ले सकते हैं यईपी दुकार में मील सक भी जाएगा और यहां पर गर्म पानी उसको हम डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेना है एक लाफस नारा है और थाली में इस तरह से पुरे थाली में फैला देना है और पहन्ताली मिनट के लिए छोड़ जाएगी और फिर मिक्स कर देंगे और ये जेली मिला देंगे आप माजा आएगा पीने मेबर बनाएगा जरूर और इसे फ्रीज में रख दीजिएगा दो घंटे के लिए ठंडा हो जाए तो माजा आजाएगा अगर आप ठंडा पीते हैं तो भीजिए नहीं तो ऐसे भी आप पी सकते हैं और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए संस्क्राइब कर लीजिए और वीडियो देखने के लिए थाइंक यू